दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप Swift Desire का जो instrument panel होता है तो आप उसकी जो lights होती है तो उसकी जो brightness होती है तो आप उसको कैसे adjust कर सकते हैं तो इसके लिए आपने सबसे पहले जो parking light है तो उसको on कर देना है तो जैसे अब parking light on होगी है तो यह वाली जो knob है तो आपने इसको left की तरफ rotate करना है तो आप देख सकते हैं कि अब मैं जब इसे rotate करूँगा left की तरफ तो जो brightness है तो वो decrease हो रही है इसकी तो ऐसे आप इसको जितना rotate करते जाएंगे left की तरफ तो इसकी जो brightness है तो वो decrease हो जाएगी तो अब जो बिलकुल decrease होगी है तो अब आपने इसको दुबारा से अगर increase करना है तो आप इसको right की तरफ rotate करें तो आप देख सकते हैं कि जो brightness है तो वो increase हो रही है